MIUI 12 on any Xiaomi devices Hello दोस्तो, Welcome to Technica लिया जैसे कि आप देख रहे हैं यह मेरा Redmi Note 7 पूरो है जिसे मैं काफी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ इसमें आभी Official MIUI 11 का 11.0.9.0 चल रहा है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं लेकिन MIUI 12 available हो चुका है इस डिवाइस के लिए और Xiaomi के काफी डिवाइस के लिए जो stable version है वो जून के यहन में या फिर जूलाई के फर्स्ट विक में आ जाएगा आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा MIUI 12 कैसे आप अपने फोन में इजीली डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल भी कर सकते हैं यह मेरा Redmi Note 7 Pro है जिससे मैं MIUI 11 का official version उस कर रहा हूं लेकिन इसमें अगर आपको MIUI 12 इंस्टॉल करना है और अगर अपने एनी शामी डिवाइस में MIUI 12 इंस्टॉल करना चाहता है तो एक डेवलोपर आया है जिसे आप इजीली MIUI 12 इंस्टॉल कर सकते हैं उसके लिए आपको सिंपली जाना परेगा प्ले स्टोर में प्ले स्टोर में जाने के बात यापर साच किजिए MI12 अपडेट जैसे कि आप थर्ड नंबर आप्शन देख रहे है MI12 अपडेटर इसको आपको इंस्टॉल करना है इंस्टॉल किजिए तो यह एक early access है जिससे आप अपने device के लिए अपना ROM इंस्टॉल कर सकते हैं तो यह इंस्टॉल हो जाना के बात आपको इसे simply open करना है इसे हम open करते हैं तो इसमें आपको अपना device select करना पड़ेगा तो यह आप देख रहे हैं यह काफी सारे device के लिए वे available हो चुका है तो आप यहाँ से अपना device select कर लिजिएगा तो मैं अपना device select करता हूँ Redmi Note 7 Pro तो device select करने के बाद यह थोड़ा add आएगा है यह एक developer drop है और यह early access है तो इसके थोड़ा add तो आपको देखना होगा तो add आजना के बाद आपको simply इसे cross करना होगा आप देख रहे हैं मेरा device यहाँ पर select हो चुका है और simply आपको download update में click करना होगा download update में click होने के बाद यह थोड़ींग होने के बाद आपको दिखा रहा होगा यह देखिए हमारे device के लिए जो ROM available है latest Mio 12 का beta वो यहाँ पर आ चुका है तो आपको इसे simply download करना परेगा यह देखिए यह 2.16GB का है Mio 12 का ROM simply 2GB का उपर ही होता है कि यह बहुत सरे changes है इसमें इसलिए तो इसके regarding जो भी वीडियो है मैं आप लोगों के दे दूंगा आप इसमें कैसे install भी कर सकते यह भी दे दूंगा और हाँ इसमें Mio 12 का install करने के लिए आपको आपके phone का bootloader unlock होना परेगा और इसमें custom recovery install होना परेगा नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता होंगा इससे आप कैसे unlock कर सकते हैं अपना bootloader और custom recovery कैसे आसानी से install कर सकते हैं एक easily method है जिससे आप custom recovery आसानी से install कर सकते हैं ताप यह पर अगर ok कर देंगे तो आप उपर जाएंगे तो देखिए आपका जो ROM है Mio 12 का वो download होना चालू हो गया है तो इस वीडियो में आपको यही बता रहा था कि एक early access का FA Mio 12 updater जिससे आप अपने device के लिए आसानी से अपना ROM latest ROM जो Mio 12 का है वो आप download कर सकते हैं अभी जो ROM है Mio 12 का वो beta program में चल रहा है stable update शायद आजाए June के end पे या फिर July के first week में तो अपने device के लिए आप Mio 12 का अगर ROM डाउनलोड करना चाहते हैं और install करना चाहते हैं तो simply यह आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर में मैं इसका लिंक वीडियो के description में भी दे दूंगा आप वह से डाउनलोड कर सकते हैं और अपना device सिलेट करके आपके device के लिए जो latest ROM एवलेबल है Mio 12 का बीटा ROM वो आभी डाउनलोड कर सकते हैं और installation process या custom recovery installation जो easily मेथोड है बहुत easily मेथोड है वो मैं आपको next वीडियो में बताऊंगा तो तब तक के लिए आप stay safe stay healthy रहिए थैंक्स पर दी वाचिंग थैंक्य।